नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर आपके YouTube channel G S spark में। मैं आपको पॉलिटी के सारे टॉपिक्स से क्वेश्चन सॉल्व करा रही हूँ। ये क्वेश्चंस दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट हैं, एग्जाम्स में आए हुए हैं, आ भी सकते हैं, इनको लाइटली मत लीजिए। मैं आपको हर वीडियो में यही बोलती हूँ कि ये आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अदरवाइज आप नोट भी कर सकते हैं इसको। और बाकी आप डिटेल्स में तो शशि सर की प्लेलिस्ट में जाकर आप पढ़ ही सकते हैं। और जितना भी ऑब्जेक्टिव होगा, जो भी होगा, मैं सारे टॉपिक्स को टच करूंगी, सभी आपको दिया जाएगा। और बाकी हमारी टीम लगी हुई है आपके अदर सब्जेक्ट्स कंप्लीट कराने में। तो दोस्तों आपका टाइम ज़्यादा ना लेते हुए स्टार्ट करते हैं। पर प्लीज़ अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन है आपका कि भारतीय संविधान में मूलभूत अधिकार किस देश से लिया गया है। दोस्तों भारतीय संविधान में, मैंने आपको बताया है पिछली वीडियोस में भी कि जब हमारा संविधान लिखा जा रहा था तो कई अलग अलग देशों के संविधान से बहुत सारी चीजें ली गई हैं। तो वही उसके भी क्वेश्चंस आते हैं कि किस देश से क्या लिया गया, किस देश से क्या। तो मोस्टली हर वीडियो में एक आध क्वेश्चन ऐसा होता है। तो वही ये पहला क्वेश्चन आपका है कि भारतीय संविधान में मूलभूत अधिकार किस देश से लिया गया है। भारतीय संविधान में मूलभूत अधिकार किस देश से लिया गया है? दोस्तों ये आपका अमेरिका से लिया गया। भारतीय संविधान में मूलभूत अधिकार अमेरिका से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, उच्चतम न्यायालय द्वारा कितने प्रकार की रिटें जारी की जाती हैं? दोस्तों अगला क्वेश्चन है आपका कि उच्चतम न्यायालय द्वारा कितने प्रकार की रिटें जारी की जाती हैं। दोस्तों इसका आंसर होगा आपका पांच प्रकार की। ऑब्जेक्ट रहेंगे आपके, लिखा होगा उसमें छह सात आठ, तो आपको किसमें टिक लगाना है दोस्तों? उच्चतम न्यायालय द्वारा पांच प्रकार की रिटें जारी की जाती हैं। दोस्तों स्क्रीनशॉट ले लीजिए अगर आपने नहीं लिया हो, मैं साइड में हो जा रही हूँ। बाकी ये जो आपका पांच रिटें हैं इनको नोट करना चाहें तो आप कर सकते हैं। पहली होगी आपकी बंदी प्रत्यक्षीकरण। दोस्तों पहली रिट है आपकी बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, दोनों लिख लीजिए। पहली होगी पांच रिटें। उच्चतम न्यायालय द्वारा कितने प्रकार की रिटें जारी की जाती हैं? उच्चतम न्यायालय द्वारा आपकी पांच प्रकार की रिटें जारी की जाती हैं दोस्तों। बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध, उत्प्रेक्षण और अधिकार प्रेक्षा, उत्प्रेक्षण और अधिकार प्रेक्षा। दोस्तों ये पांचों रिटें नोट कर ली होंगी आपने और I hope आपने स्क्रीनशॉट भी ले लिया होगा। Then next question आपका थर्ड है कि भारतीय संविधान के अनुसार जीवन अधिकार, जीवन का अधिकार एक मौलिक अधिकार है। दोस्तों इसका आंसर ये होगा आपका कि भारतीय संविधान, क्वेश्चन पहले सुन लीजिए, भारतीय संविधान के अनुसार जीवन का अधिकार, भारतीय संविधान के अनुसार जीवन का अधिकार आपका क्या है दोस्तों? एक मौलिक अधिकार है। वैसे आज जो क्वेश्चंस हैं आपके मौलिक अधिकार और मौलिक कर्तव्य के हैं दोस्तों, ज्यादातर मौलिक अधिकार और मौलिक कर्तव्य के हैं।
मौलिक अधिकार मैंने दोस्तों ऊपर लिखा हुआ है आपका मौलिक अधिकार भाग तीन, आपका मौलिक अधिकार भाग तीन है जो वो बारह से पैंतीस तक है दोस्तों। अनुच्छेद जो बारह से पैंतीस है उसमें आपका भाग तीन है, भाग तीन में बारह से पैंतीस तक अनुच्छेद हैं। Then जो आपका ये मौलिक कर्तव्य हेडिंग डाली हुई है, मौलिक कर्तव्य, इसके भी एक दो क्वेश्चंस हैं दोस्तों। तो दोस्तों अभी आपके कितने क्वेश्चंस हो गए हैं? आपके चार क्वेश्चन हो गए हैं, तीन हुए हैं कि भारतीय संविधान के अनुसार जीवन का अधिकार एक मौलिक अधिकार है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दोस्तों है चौथा कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत सशस्त्र बलों के सदस्यों के मौलिक अधिकारों को विशेष रूप से प्रतिबंधित करता है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत सशस्त्र बलों के सदस्यों के मौलिक अधिकारों को विशेष रूप से प्रतिबंधित करता है। दोस्तों इसका आंसर तो होगा आपका अनुच्छेद तैंतीस, तैंतीस। दोस्तों जैसे अगर कोई युद्ध चल रहा है, कोई लड़ाई चल रही है, उसमें हमारे सैनिक हैं, तो वो उस समय कहें कि मैं अपनी नौकरी छोड़ना चाहता हूँ या मैं ये लड़ाई से भी छोड़कर जाना चाहता हूँ, तो उसी के लिए है कि ये विशेष रूप से प्रतिबंधित करता है। ये प्रतिबंध है कि वो इस तरीके से जॉब अपनी नहीं छोड़ सकते, उस टाइम नहीं छोड़ सकते जब वो लड़ाई कर रहे हैं। तो इसी के बारे में आपका अनुच्छेद तैंतीस में बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि अभियुक्त को नमूना हस्ताक्षर करने के लिए बाध्य करना क्या माना जाएगा। दोस्तों ध्यान से सुनिएगा क्वेश्चन, अभियुक्त को नमीना नमूना हस्ताक्षर करने के लिए बाध्य करना क्या माना जाएगा? व्यक्तिगत स्वतंत्रता का उल्लंघन। दोस्तों इसका आंसर होगा व्यक्तिगत स्वतंत्रता का उल्लंघन। नेक्स्ट बार फिर से क्वेश्चन को एक बार सुन लीजिए कि अभियुक्त को नमूना हस्ताक्षर करने के लिए, अभियुक्त को नमूना हस्ताक्षर करने के लिए बाध्य करना क्या माना जाएगा? व्यक्तिगत स्वतंत्रता का उल्लंघन होगा दोस्तों, ये इसका आंसर होगा। Then next question है आपका कि भारतीय संविधान में अल्पसंख्यकों को भारतीय संविधान में अल्पसंख्यकों को मान्यता किस आधार पर दिया ज, दिया गया है? दोस्तों भारतीय संविधान में अल्पसंख्यकों को मान्यता जनसंख्या के आधार पर दी गई है। इसका आंसर होगा आपका कि भारतीय संविधान में अल्पसंख्यकों को मान्यता जनता के आधार सॉरी जनसंख्या के आधार पर दी गई है। एंड then next question है आपका कि मौलिक कर्तव्य, दोस्तों मौलिक कर्तव्य आपके मौलिक कर्तव्य <clears throat> भाग चार में है मौलिक कर्तव्य। तो मौलिक कर्तव्य हमारे संविधान में किस संशोधन के द्वारा जोड़े गए? दोस्तों बयालीसवां संविधान संशोधन था आपका, जब हमारा संविधान बना था तब एक भी मौलिक कर्तव्य नहीं थे। उसके बाद बयालीसवां संविधान संशोधन था आपका सरदार स्वर्ण सिंह समिति, उसमें आपके दस मौलिक कर्तव्य थे। एंड then फिर और ये जो है आपके फोर्थ का चार का पार्ट में है, आपके मौलिक कर्तव्य चार का भाग में है। और मैंने आपको बताया अभी कि जब एक भी नहीं थे और आपके फिर बयालीसवां संविधान संशोधन सरदार स्वर्ण सिंह समिति, इसमें आपके दस मौलिक कर्तव्य आए। Then फिर आपका ग्यारहवां ऐड हुआ था, आपका ग्यारहवां है छियासीवां संविधान संशोधन। लिख दूं दोस्तों मैं, छियासीवां संविधान संशोधन दो हज़ार दो मौलिक कर्तव्य संशोधन के द्वारा, इसमें लिख देती हूँ छियासीवां संविधान संशोधन दो हज़ार दो में आपका ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य ऐड हुआ था। Then next question है दोस्तों आपका, मत देने का अधिकार कैसा अधिकार है? आठवां क्वेश्चन है, मत देने का अधिकार कानूनी अधिकार है दोस्तों। मत देने का अधिकार कैसा अधिकार है? मत देने का अधिकार आपका कानूनी अधिकार है। Then next question है आपका नौवां कि राज्य के नीति निदेशक तत्व की अवधारणा किस देश के संविधान से ली गई थी? दोस्तों मैंने अभी आपको बताया है कि मोस्टली वीडियोस में एक दो क्वेश्चन ऐसे ही होते हैं कि ये किस देश के संविधान से लिया गया, वो किस देश के संविधान से लिया गया। तो राज्य के नीति निदेशक तत्व की अवधारणा किस देश के संविधान से ली गई थी दोस्तों? इसका आंसर होगा आपका आयरलैंड के संविधान से ली गई थी। एंड then last question आपका है कि अगर राज्य राज्य के नीति निदेशक तत्वों को लागू ना करे तो नागरिक किस न्यायालय में बात दाखिल कर सकता है? किसी भी न्यायालय में नहीं दोस्तों, इसका आंसर होगा आपका किसी भी न्यायालय में नहीं कर सकता है। अगेन क्वेश्चन को सुनिए कि अगर राज्य राज्य के नीति निदेशक तत्वों को लागू ना करे तो नागरिक किस न्यायालय में बात दाखिल कर सकता है? किसी भी न्यायालय में नहीं होगा इसका। दोस्तों ये दस क्वेश्चन थे। अगेन मैं आपको रिपीट करती हूँ। पहला आपका क्वेश्चन था, बहुत फास्ट करूंगी दोस्तों, आप इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए अगर लेना हो आपको तो, अदरवाइज नोट कर रहे हो या तुरंत याद कर रहे हो तो और अच्छी बात है। पहला क्वेश्चन है आपका कि भारतीय संविधान में मूलभूत अधिकार किस देश से लिया गया है? दोस्तों भारतीय संविधान में मूलभूत अधिकार अमेरिका से लिया गया है। एंड then next question है आपका, उच्चतम न्यायालय द्वारा कितने प्रकार की रिटें जारी की जाती हैं? दोस्तों पांच प्रकार की रिटें जारी की जाती हैं। उच्चतम न्यायालय द्वारा कितने प्रकार की रिटें जारी की जाती हैं? पांच प्रकार की रिटें। Then third question है आपका, भारतीय संविधान के अनुसार भारतीय संविधान के अनुसार जीवन का अधिकार एक मौलिक अधिकार है। भारतीय संविधान के अनुसार दोस्तों जीवन का अधिकार एक आपका मौलिक अधिकार है। Then next question है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत सशस्त्र बलों के सदस्यों के मौलिक अधिकारों को विशेष रूप से प्रतिबंधित करता है? दोस्तों अभी बताया हमने जो सेना में भर्ती रहते हैं हमारे जवान और भी जो सारे सशस्त्र बलों वाले जो विभाग हैं, तो इनके जो मौलिक अधिकार हैं इनको विशेष रूप से प्रतिबंधित करता है आपका अनुच्छेद तैंतीस। Then next question है कि अभियुक्त को नमूना हस्ताक्षर करने के लिए बाध्य करना क्या माना जाएगा? व्यक्तिगत स्वतंत्रता का उल्लंघन। दोस्तों इसका आंसर होगा आपका व्यक्तिगत स्वतंत्रता का उल्लंघन। Then next question है कि भारतीय संविधान में अल्पसंख्यकों को मान्यता किस आधार पर दी जाती है? भारतीय संविधान में अल्पसंख्यकों को मान्यता किस आधार पर दी जाती है? दोस्तों जनसंख्या के आधार पर। एंड then next question है मौलिक कर्तव्य। मौलिक कर्तव्य हमारे संविधान में किस संशोधन के द्वारा जोड़े गए थे? दोस्तों मौलिक कर्तव्य मैंने आपको बताया कि बयालीसवां संविधान उन्नीस सौ छिहत्तर में जो आपका हुआ था उसमें आपके सरदार स्वर्ण सिंह समिति दस मौलिक कर्तव्य जुड़े थे। Then next आपको बताया कि छियासीवां संविधान संशोधन दो हज़ार दो में आपका ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य ऐड हुआ था और मौलिक कर्तव्य आपके चार का में है, भाग चार का में है। एंड then next question है राज्य के नीति निदेशक तत्व की अवधारणा किस देश से ली गई है? दोस्तों राज्य के नीति निदेशक तत्व की अवधारणा आपकी आयरलैंड के संविधान से ली गई है। एंड then last question है कि अगर राज्य के अगर राज्य राज्य के नीति निदेशक तत्वों को लागू ना करे तो नागरिक किस न्यायालय में बात दाखिल कर सकते हैं? किसी भी न्यायालय में नहीं कर सकते। तो दोस्तों ये थे हमारे दस क्वेश्चंस जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, एग्जाम्स में आए हुए हैं और आगे आपकी परीक्षाओं में आ भी सकते हैं। तो दोस्तों इनको नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आंसर्स आपने नोट कर लिए होंगे, याद हो गए होंगे। और दोस्तों हमारे जो चैनल को आप प्यार दे रहे हैं और प्यार देते रहिए इसी तरीके से। हमारे अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, वीडियोस को लाइक करिए and thanks for watching video.